हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा स्वागत करती हूं आपका आपके अपने YouTube channel the exam tutor में। दोस्तों, SSC CGL की तैयारी को बेहतर बनाने के लिए हम इस सीरीज़ में कर रहे हैं SSC CGL के previous year question papers को, और इस सीरीज़ में ये हमारी फोर्टीन्थ वीडियो है। इससे पहले तेरह क्वेश्चन पेपर्स की वीडियोस मैं अपलोड कर चुकी हूँ, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। सो 75 हार्ड चैलेंज के इस सीरीज़ के इसी सीक्वेंस को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं 2023 का नाइनटीन्थ जुलाई का शिफ्ट टू का पेपर। तो चलिए बिना देरी करते हुए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन पेपर की ओर, जिसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, who is known as the father of the green revolution in world. विश्व में हरित क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो हरित क्रांति का जनक जो है विश्व में जाना जाता है नॉर्मन बोरलॉग को। लेकिन अगर भारत में पूछे कि भारत में हरित क्रांति को लाने वाले कौन थे, तो वो थे सी सुब्रमण्यम। सी सुब्रमण्यम। देखिए, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन को कंफ्यूज करने के लिए देता है एम एस स्वामीनाथन को, लेकिन एम एस स्वामीनाथन जो है ये भारत में हरित क्रांति के जनक नहीं थे, ये एक बॉटनिस्ट थे जिन्होंने सी सुब्रमण्यम के साथ काम किया था। तो भारत में अगर पूछे तो सी सुब्रमण्यम, और अगर विश्व में पूछे तो नॉर्मन बोरलॉग आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैं हमेशा कहती हूँ कि किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए सबसे ज़रूरी बात यह है कि हमें ये पता होना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है। और ये कैसे डिसाइड होगा कि हमें क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है, तो हम ये डिसाइड कर सकते हैं previous year question papers से। दोस्तों, जैसे आप देख भी रहे होंगे कि अब तक के जितने भी सीरीज़ में हमने क्वेश्चन पेपर्स किए हैं SSC CGL के, तो SSC CGL का एक पैटर्न होता है कि किन किन टॉपिक्स से वो क्वेश्चन पूछता है। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो एसएससी के फेवरेट होते हैं। जैसे कि मैं आपको बता देती हूँ। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं करंट अफेयर्स की, तो आपको एक से डेढ़ साल का जो करंट अफेयर है वो अच्छे से पढ़कर जाना है। इसमें से awards and honours, awards and honours जो हैं ये काफ़ी फेम काफ़ी फेवरेट टॉपिक है SSC CGL का। और अगर हम बात करें कि बाकी टॉपिक्स के, तो देखिए folk dances, folk dances and festivals, इससे दो क्वेश्चन जरूर पूछता है, हर एग्जाम में पूछे हुए हैं एसएससी ने, तो ये भी आपको बिल्कुल अच्छे से रट के जाना है, अच्छे से करके जाना है। बाकी बायो से दो क्वेश्चन, केमिस्ट्री से दो क्वेश्चन, कभी-कभी एक भी आ जाता है लेकिन दो हम मान के चलते हैं। फिजिक्स से दो क्वेश्चन, ये सिर्फ बेसिक फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो ही पूछता है, ज़्यादा डेप्थ में नहीं पूछता है SSC CGL, जो बायो केमिस्ट्री फिजिक्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन मैं इन पर एक सेपरेट वीडियो भी बनाऊंगी, बायो की अलग से, फिजिक्स की अलग से और केमिस्ट्री की अलग से, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जिसमें, ताकि आपकी प्रिपरेशन जो है अच्छे से हो सके। सो फ्रेंड्स, अभी आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन पेपर की ओर, जिसमें हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, The minimum requirement of micro finance loans for NBFC MFIs is. NBFC MFI के लिए माइक्रो फाइनेंस ऋण की न्यूनतम आवश्यकता कितनी है? तो एनबीएफसी एमएफआई के लिए माइक्रो फाइनेंस ऋण की न्यूनतम आवश्यकता होती है कुल संपत्ति का पिछहत्तर प्रतिशत या 75% ऑफ द टोटल एसेट। अब एनबीएफसी क्या होता है? तो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज को कहा जाता है। एमएफआई का मतलब होता है माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, When was the smart cities mission launched in India? Bharat में स्मार्ट सिटीज मिशन कब शुरू किया गया था? तो स्मार्ट सिटीज लॉन्च हुआ था ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून 2015 में। तो इसका आंसर बनेगा हमारा 2015, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Lord Curzon declared the partition of dash in 1905। Lord Curzon ने 1905 में किसके विभाजन की घोषणा की थी? तो देखिए 20 जुलाई 1905 में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल के विभाजन की घोषणा की थी और बंगाल को दो भागों में बांटने की विचारधारा रखी थी, बंगाल और पूर्वी बंगाल। और ये विभाजन जो है कब प्रभाव में आया था? तो ये आया था 19 अक्टूबर 1905 में ये विभाजन जो है प्रभाव में आया था। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा Bengal, option A. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Singhraj Adhana is associated with which of the following sports events? Singhraj Adhana निम्नलिखित में से किस खेल आयोजन से जुड़े हुए हैं? तो सिंहराज अधाना जो है ये संबंधित है निशानेबाजी से या शूटिंग से। इन्होंने नौ जून, 9 जून 2022 में फ्रांस में पैराशूटिंग वर्ल्ड कप में मिक्स्ड टीम में 50 मीटर एस एच वन में सिल्वर मेडल जीता था। ये याद रखिएगा आप, क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who discovered that diborane reacts with aldehydes and ketones to produce dialkoxyboranes which are hydrolyzed by water to produce alcohols? किसने पता लगाया कि डाइबोरेन एल्डिहाइड और कीटोन के साथ प्रतिक्रिया करके डाई एल्कोक्सीबोरेन का उत्पादन करता है, जो अल्कोहल का उत्पादन करने के लिए पानी द्वारा हाइड्रोलाइज किया जाता है? तो देखिए इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा H C Brown. H C Brown ने पता लगाया था डाइबोरेन एल्डिहाइड और कीटोन के साथ जो प्रतिक्रिया होती है उसमें क्या उत्पाद बनते हैं, इसका पता किसने लगाया था? एच सी ब्राउन ने। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which plant is considered a noxious weed that has a chemical defence mechanism to protect it from predators? किस पौधे को एक हानिकारक खरपतवार माना जाता है जिसमें शिकारियों से बचाने के लिए रासायनिक रक्षा तंत्र होता है? तो देखिए कैलोट्रोपिस जो है, कैलोट्रोपिस प्लांट में डिफेंस मैकेनिज्म पाया जाता है और ये एपोसाइनेसी, एपोसाइनेसी साइनेसी फैमिली से बिलोंग करता है और ये एक तरीके का लेटेक्स सिक्रीट करते हैं, इसलिए इन्हें मिल्कवीड, मिल्कवीड के नाम से भी जाना जाता है। तो इतनी बातें कैलोट्रॉपिस के बारे में याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not a fundamental right mentioned in the Indian constitution. निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकार नहीं है? तो देखिए, भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारों में मत देने का अधिकार जो है ये मौलिक अधिकार नहीं है। अब देखिए, मौलिक अधिकारों की बात आती है तो ये किस में दिए हैं? तो ये दिए हैं पार्ट थर्ड में। किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो ये लिए गए हैं यूएसए के संविधान से, ये याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following dances is not predominantly performed in the Indian state of Odisha. निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य मुख्य रूप से भारतीय राज्य ओडिशा में नहीं किया जाता है? तो देखिए, जो भवाई लोक नृत्य है ना, ये राजस्थान में किया जाता है, ना कि उड़ीसा में। तो इस क्वेश्चन का हमारा बनेगा आंसर ऑप्शन डी। बाकी जितने भी लोक नृत्य हैं, पाइका, घुमरा और ढप, ये जो है उड़ीसा में किए जाते हैं। भवाई जो है ये राजस्थान में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, according to the Indian calendar Vasanta season falls in which months. भारतीय कैलेंडर के अनुसार वसंत ऋतु किन महीनों में आती है? तो वसंत ऋतु जो है ये चैत्र वैशाख के महीने में आती है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following was one of the first countries to use iron for the manufacture of weapons in as early as 1700 BC. निम्नलिखित में से कौन 1700 ईसा पूर्व में हथियारों के निर्माण के लिए लोहे का उपयोग करने वाले पहले देशों में से एक था? तो देखिए, 1700 ईसा पूर्व में हथियारों के निर्माण में लोहे का उपयोग करने वाला सबसे पहला देश था रोमानिया। तो इसका आंसर बनेगा हमारा option B, Romania. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which of the following states is the national sports university located. राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय जो है ये है मणिपुर में स्थित और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 2018 में इसकी स्थापना की गई थी। तो इसका हमारा आंसर बनेगा option B, Manipur. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Ramakrishna Gopal Bhandarkar and Mahadev Govind Ranade carried out their work of religious reforms in Maharashtra through which of the following organisation. Ramakrishna Gopal Bhandarkar और महादेव गोविंद रानाडे ने निम्नलिखित में से किस संगठन के माध्यम से महाराष्ट्र में धार्मिक सुधार का कार्य किया?
तो फ्रेंड्स देखिए, ये क्वेश्चंस जो हैं मैं previous year question में जो भी अब तक मैंने करवाए हैं उनमें मैं पाँच से छः बार करवा चुकी हूँ। तो ये जो टॉपिक है ना, ये सामाजिक धार्मिक सुधार संगठन का, ये भी SSC CGL का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ज़्यादा फेवरेट है SSC CGL का। तो ये टॉपिक आपको बहुत अच्छे से करके जाना है। इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो भी बना दूंगी ता-, ताकि आपकी प्रिपरेशन जो है अच्छे से हो जाए। अब देखिए, जो रामकृष्ण गोपाल भंडारकर हैं और महादेव गोविंद रानाडे हैं, ये मैं पहले भी करवा चुकी हूँ आपको, ये जुड़े थे किससे? प्रार्थना समाज से। इसकी स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण गोपाल भंडारकर, महादेव गोविंद रानाडे और आत्माराम पांडुरंग ने, तीन लोगों ने इसकी स्थापना की थी। और कब की थी? तो की थी अट्ठारह सौ सड़सठ में। थियोसोफिकल सोसाइटी की बात करते हैं तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना हुई थी अठारह सौ पचहत्तर में। किसके द्वारा की गई थी? तो H P Blavatsky, H P Blavatsky और एम एस के, एम एस ओलकट के द्वारा जो है, एम एस ओलकट के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। अमेरिका में इसकी स्थापना हुई थी थियोसोफिकल सोसाइटी की। आत्मीय सभा की बात करें तो आत्मीय सभा की स्थापना हुई थी अठारह सौ चौदह में। किसके द्वारा की गई थी? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा, राजा राम मोहन राय के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। ब्रह्म समाज की स्थापना की बात करते हैं तो अठारह सौ अट्ठाईस में हुई थी इसकी स्थापना और इसकी स्थापना भी राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Guru Shashadhar Acharya was awarded the Padma Shri in twenty twenty for his contribution to which of the following. Guru Shashadhar Acharya को निम्नलिखित में से किसमें उनके योगदान के लिए दो हज़ार बीस में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो गुरु शशधर आचार्य को जो है दो हज़ार बीस में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था छऊ नृत्य के लिए, छऊ डांस के लिए। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one three dimethyl benzene also known as. One three dimethyl benzene को इस नाम से भी जाना जाता है। तो वन थ्री डाईमिथाइल बेंजीन को जाना जाता है एम जाइलिन के नाम से। इसका फॉर्मूला होता है सी एट एच टेन। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Pandit Jasraj, Bhimsen Joshi and Zakir Hussain are associated with which form of music. Pandit Jasraj, Bhimsen Joshi और जाकिर हुसैन किस संगीत विधा से जुड़े हुए हैं? पंडित जसराज, भीमसेन जोशी और जाकिर हुसैन जो हैं ये जुड़े हुए हैं कार्नेटिक म्यूजिक या कर्नाटक संगीत से। तो इसका आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा The Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana is for Indian citizens in the age group of. Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana किस आयु वर्ग के भारतीय नागरिकों के लिए है? प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना जो है ये 18 से 50 वर्ष के नागरिकों के लिए है और इसको शुरू कब किया गया था? तो 2015-16 में है जो है इसको शुरू किया गया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the state of Kerala versus Leesamma Joseph case deals with. Kerala राज्य बनाम लीसम्मा जोसेफ मामला किससे संबंधित है? तो केरल राज्य बनाम लीसम्मा जोसेफ मामला जो है ये विकलांग व्यक्तियों से संबंधित है। 28 जून 2021 में केरल राज्य बनाम लीसम्मा जोसेफ मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया, जिसके अकॉर्डिंग जो विकलांग व्यक्ति हैं उन्हें अनुच्छेद 16(4 के तहत पदोन्नति में रिजर्वेशन के अधिकार प्राप्त हैं। तो ये था केरल राज्य बनाम लीसम्मा जोसेफ मामला। कब आया था? तो 28 जून 2021 में ये सुनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Shri Om Prakash Mitharwal was in news for being conferred with Arjuna Award 2022 for his outstanding contribution in which of the following sports. Shri Om Prakash Mitharwal निम्नलिखित में से किस खेल में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए अर्जुन पुरस्कार 2022 से सम्मानित होने के कारण खबरों में थे? तो श्री ओम प्रकाश मिथरवाल को जो है अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है 2022 में। तो किस खेल से संबंधित है ये? तो ये है निशानेबाजी से संबंधित या शूटिंग से रिलेटेड। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा what is the common term for Ancylostoma. Ancylostoma के लिए सामान्य शब्द क्या है? देखिए एनसाइलोस्टोमा को कहा जाता है हुकवर्म, और जो एनसाइलोस्टोमा है ना ये एस के हेलमिन्थीज, एस के हेलमिन्थीज से बिलोंग करता है। एस के हेलमिन्थीज क्या है? तो ये एक फाइलम है। ये जो क्वेश्चन है ना ये बायोलॉजी से रिलेटेड है, बायोलॉजी का ये क्वेश्चन है। बायोलॉजी में हम पढ़ते हैं जो एनिमल किंगडम है, एनिमल किंगडम में जो फाइलम होते हैं, फाइलम में जो एनिमल्स होते हैं, एनिमल्स का आपको पता होना चाहिए कि कौन सा एनिमल किस फाइलम में है, किस फाइलम से बिलोंग करता है और किस एनिमल का कॉमन नेम। कॉमन नेम सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि कॉमन नेम से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं ज़्यादातर, ये आपको पता होने चाहिए। सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the origin of Carnatic music is related to which of the following dynasties. Karnataka संगीत की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित है? तो कर्नाटक संगीत की उत्पत्ति हुई थी विजयनगर साम्राज्य से। इसका आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा In which of the following years did India celebrate its seventy third Republic Day? निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत ने अपना तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया? तो देखिए, यह तो हम सभी जानते हैं कि भारत ने अपना तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस किस वर्ष मनाया है, तो ये मनाया है 2022 में। इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following can be referred to in the estimation of poverty? गरीबी के आकलन में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख किया जा सकता है? तो गरीबी के आकलन में जो है मासिक प्रति व्यक्ति व्यय या मंथली पर कैपिटा एक्सपेंडिचर का उल्लेख किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, What is the correct sequence of layers of earth from the outside of the planet to the inside? ग्रह के बाहर से अंदर तक पृथ्वी की पृथ्वी, परतों का सही क्रम क्या है? तो देखिए, जो पृथ्वी की परतें हैं, जो सबसे बाहर वाली परत है उसे कहा जाता है क्रस्ट, बीच वाली को मेंटल और अंदर वाली जो होती है, जो सबसे इनर मोस्ट लेयर होती है, उसको कहा जाता है कोर। तो इसका आंसर हमारे बनेगा ऑप्शन डी, क्रस्ट, मेंटल और कोर। तो देखिए क्रस्ट जो है ये किसकी बनी होती है? तो ये बेसाल्ट, बेसाल्ट और या फिर इसको कह सकते हैं ग्रेनाइट, ग्रेनाइट की बनी होती है। और जो मेंटल है, मेंटल बनी होती है हमारी आयरन, आयरन, मैग्नीशियम और सिलिकॉन की। और जो इनर मोस्ट लेयर होती है उसको कहा जाता है कोर। तो कोर हमारी बनी होती है आयरन और निकल की। तो ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि इससे भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि मेंटल किससे बनी होती है या कोर किससे बनी होती है। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के राष्ट्रपति को हटाने के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए, भारत के राष्ट्रपति को हटाने के संबंध में हमें सही कथन बताना है। तो इसका आंसर मैं आपको बता देती हूँ, इसका आंसर बनेगा ए और डी। अब देख लेते हैं ए में क्या दिया है। महाभियोग की प्रक्रिया संसद के किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है। तो महाभियोग की प्रक्रिया संसद के किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है, ये हमारा बिल्कुल सही है। महाभियोग के आरोपों पर उस सदन के एक तिहाई सदस्यों द्वारा हस्ताक्षर किए जाने चाहिए जिसमें प्रक्रिया शुरू की गई है, तो ये गलत है। महाभियोग प्रक्रिया में राष्ट्रपति को 30 दिन का नोटिस दिया जाना चाहिए, तो ये भी गलत है। महाभियोग प्रस्ताव उस सदन की कुल सदस्यता के दो तिहाई बहुमत से पारित होता है, तो महाभियोग प्रस्ताव जो है सदन की कुल सदस्य के दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए, ये बिल्कुल ठीक है। तो हमारा ऑप्शन बनेगा ए और डी, इसका आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन ए। तो इसका देखिए इंग्लिश वर्जन मैंने नेक्स्ट स्लाइड पर लगाया है, आप चाहे तो उसको भी देख सकते हैं। इसमें हमारा आंसर बनेगा, इसमें हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन ए। सो फ्रेंड्स, ये हमारे 25 क्वेश्चंस यहीं कंप्लीट होते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन पेपर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.